नमस्कार दोस्तों, आरोग्य Modern Homoeopathy में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम सुपर स्पेशलिटी Modern Homoeopathy दवाइयों की सक्सेस स्टोरी में बात करने जा रहे हैं एक गंभीर और लाइलाज बीमारी Celiac Disease के बारे में। दोस्तों, ये डिसीज Glutten Allergy के नाम से भी जानी जाती है। इस बीमारी में मरीज को ग्लूटन यानी कि गेहूं से बने पदार्थों से एलर्जी होती है, जिस वजह से वो गेहूं से बना कोई भी पदार्थ कंज्यूम नहीं कर पाता और अगर खा लेता है तो उसे पेट में दर्द, डायरिया, इनडाइजेशन और कोई भी खाना सूट नहीं करता, जिस वजह से उसे कमजोरी होने लगती है। गेहूं आम व्यक्ति के लिए काफी ज्यादा आवश्यक है, क्योंकि गेहूं की बनी रोटी हम सुबह शाम खाते हैं और उसी से हमारा पेट भरता है। अगर किसी एक मरीज का ऐसा हाल हो जाए कि उसे गेहूं खाना बंद करना पड़े, जिस वजह से वो अपना काफी ज्यादा मानसिक संतुलन तो खो बैठता है, साथ ही वो सामान्य जीवन से काफी ज्यादा दूर होता चला जाता है, जिसके लिए मॉडर्न मेडिकल साइंस में कोई पुख्ता इलाज नहीं है, बल्कि डॉक्टरों के द्वारा कुछ मेडिसिन दी जाती है और कहा जाता है कि आपको गेहूं से बने पदार्थ खाना बंद करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों, Modern Homoeopathy दवाइयों की मदद से आज तक ऐसे कई पेशेंट्स हैं जो कि इस बीमारी को खत्म कर पाए हैं। इस बीमारी पर उन्होंने जीत हासिल की है और आज वे सभी पेशेंट गेहूं से बने हुए सारे पदार्थ खाते हैं और एक सामान्य जीवन बिता रहे हैं। दोस्तों, आज हम एक ऐसे ही पेशेंट उर्मिला साहू जी से मिलने जा रहे हैं, जिन्हें एक साल पहले पता चला था कि उन्हें Celiac Disease जैसी गंभीर बीमारी है, जिसके लिए उन्होंने कई डॉक्टरों से इलाज करवाया, लेकिन सभी डॉक्टरों ने एक ही चीज कही कि इस बीमारी का इलाज नहीं है, आपको गेहूं से बने हुए पदार्थ नहीं कंज्यूम करने हैं और ये कुछ दवाइयां खानी हैं। लेकिन उन्हें कहीं से भी कोई आराम नहीं मिला। फिर इसी दौरान उन्होंने एक न्यूज़पेपर में Dr. Arpit Chopra Jain की सुपर स्पेशलिटी Modern Homoeopathy चिकित्सा पद्धति के बारे में पढ़ा, जिसके चलते उन्होंने तुरंत Dr. Arpit Chopra Jain से कंसल्ट किया और उनकी Modern Homoeopathy दवाइयों को अपनाना शुरू किया और treatment के एक महीने के अंतराल में ही उन्हें काफी ज्यादा आराम मिलने लगा, जहां आज वे गेहूं के पदार्थ भी खा सकती है और वे काफी ज्यादा स्वस्थ भी महसूस कर रही है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं उर्मिला साहू जी से कि किस तरह Modern Homoeopathy दवाइयां Celiac Disease जैसी गंभीर बीमारी को जड़ से खत्म करने में कारगर साबित होती हैं।
नमस्कार, मेरा नाम उर्मिला साहू है और मुझे एक साल हो गया, एक डेढ़ साल से। मेरे को घबराहट होती थी और बार बार फ्रेश होने जाना पड़ती थी, खाना नहीं पच रहा था। फिर हमने वो चोइथराम हॉस्पिटल में जांच कराई तो उन्होंने पेट वेट की जांच करी तो उसमें कुछ नहीं आया था। फिर खून में एलर्जी आई थी तो उन्होंने बोला कि इसका कोई इलाज नहीं है, आप ज्वार मक्का खाओ। फिर हमने यही करा दो महीने तक, फिर मैं और ज़्यादा वो हो गई कमज़ोर।
फिर हमने और दो डॉक्टरों से और इलाज कराया, उससे ही मुझे आराम नहीं पड़ा। मतलब जैसे उन्होंने तीन महीने बोला कि आप को पेट में प्रॉब्लम है तो आराम पड़ जाएगा, फिर मेरे को कुछ भी आराम नहीं पड़ा। चार पाँच हज़ार की दवा गोली देते थे वो। हमने पेपर में देखा था दैनिक भास्कर मॉडर्न होम्योपैथिक दवा डॉक्टर Arpit Chopra Jain. तो अभी मेरे को तीन महीने में अभी मेरी गेहूं की एलर्जी वाली रिपोर्ट नेगेटिव आ गई। फिर खाने लग गई क्योंकि उसके बिना, रोटी के बिना वो पेट ही नहीं भरा रहा था। उन्होंने बोला कि आप बीमारी से जंग जीत गए हो, आप दो ही लोग अभी तक, मतलब ये बीमारी बहुत कम लोगों को होती है वैसे तो। को अभी मतलब एक महीने से लगा है आराम थोड़ा पेट में, और मतलब खाना भी खा पा रही, मतलब पहले एक दो रोटी खाती थी उसके बाद मन नहीं होता था, अभी खा रही मैं तीन रोटी खा लेती हूँ, कभी चार। और फल फ्रूट वगैरह भी बोला ना उनने, कमज़ोर हो गई। वो अच्छे से सब बातचीत करते हैं, समझते भी हैं, मतलब ये बहुत अच्छी दवा है, इससे कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है और इससे अपन को मतलब जल्दी आराम भी लग जाता है। एक मेरे को तीन महीने में लग गया, कुछ भी परहेज नहीं है, सब खा सकते हैं, कोई भी डरे नहीं ये बीमारी है तो डॉक्टर साहब के पास आए और इलाज करवाए। तो मैं उनका डॉक्टर साहब का भी धन्यवाद करना चाहती हूँ।
नमस्ते, मेरा नाम सावित्री है, मेरी लड़की का नाम उर्मिला है और मेरे बेटे का भी इलाज यहीं से चालू है। तो मेरे बेटे का पहले इलाज चल रहा था, उसकी खाना की नली का बाल ढीला हो गया था और हमने उसका ऑपरेशन भी करवा लिया था अहमदाबाद में, पर उसको आराम नहीं हुआ था वहाँ से। फिर हमने यहाँ पेपर में देखा तो हम यहाँ लेके आए उसको, तीन चार महीना इलाज चला तो उसको आराम लग गया, अब ठीक है वो। और ये मेरी बेटी है उर्मिला, इसको गेहूं की एलर्जी हो गई थी, हमने चौतरा में बहुत इलाज करवाया और भी दो तीन जगह करवाया, लेकिन इसको कहीं से आराम नहीं लगा। थोड़ा बहुत दवाई गोली से दर्द दब जाता है, लेकिन फिर हमने यहाँ का पेपर में पढ़ा तो हम यहाँ लेके आए। भोपाल रहती है ये, मैंने सोचा मनीष का इलाज चल रहा था आपका भी यहीं से करवा देते, तो हमने इसका यहीं से करवाया फिर इलाज, तो इसको तीन महीने में आराम हो गया। डॉक्टर साहब ने बोला कि जांच करवाओ एक, जब पता चलेगा सही साथ। फिर हमने अभी जांच करवाई, आज जांच दिखाई उनको, तो उन्होंने बोला सही है जांच बोले। मैं बस धन्यवाद करती हूँ डॉक्टर साहब का कि मेरे बच्चों को ठीक कर दिया उनको। और मेरी एक छोटी नातनी है, उसका भी यहीं से चल रहा है। मैं डॉक्टर साहब को यही कहना चाहूँगी कि डॉक्टर साहब आप बहुत अच्छा इलाज करते हैं, मेरा भी इलाज यहीं से करवा रही हैं, लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। मेरे बच्चों को ठीक है उसके लिए भी धन्यवाद है और मैं डॉक्टर साहब को बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। आप यहीं इलाज करवाओ, मॉडर्न होम्योपैथिक बहुत अच्छा इलाज है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। दूसरी बात है ना, अंग्रेजी इलाज तो बहुत बेकार है समझो, मतलब बहुत तकलीफ दे रहा, दे, देता है शरीर के लिए। बस डॉक्टर साहब से यही धन्यवाद करती हूँ कि सबका अच्छे से इलाज करें और सभी अच्छा करें, वैसे सही। धन्यवाद।
तो दोस्तों, ये थी उर्मिला साहू जी, जिन्होंने बताया कि एक साल तक इस गंभीर बीमारी से परेशान होने के बाद जब उन्होंने मॉडर्न होम्योपैथी दवाइयों का सेवन किया तो आज वे काफी ज्यादा स्वस्थ महसूस कर रही हैं, जिसके लिए वे डॉक्टर Arpit Chopra Jain का धन्यवाद भी व्यक्त करती हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं सुपर स्पेशलिटी मॉडर्न होम्योपैथी चिकित्सा पद्धति के आविष्कारक डॉक्टर Arpit Chopra Jain से कि किस तरह मॉडर्न होम्योपैथी दवाइयां Celiac Disease जैसी गंभीर बीमारी को हराने में मदद करती है।
नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Arpit Chopra Jain, MD homeopathy and director of Aarogya super speciality modern homeopathy clinic Indore and working as critical and surgical disease specialist as a modern homeopath. दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एक दुनिया की वाकई बहुत ही ज्यादा रेयर और विचित्र बीमारी ग्लूटेन एलर्जी Celiac Disease के बारे में। एक ऐसी बीमारी जिसमें अगर हम बात करें तो खाने का जो सबसे मुख्य पदार्थ है गेहूं या गेहूं से बने हुए जो पदार्थ या प्रोडक्ट होते हैं, अगर हम उसे ना खा सकें या कह सकते हैं अगर हम गेहूं से बने पदार्थ या गेहूं को जब हम खाएं तो हमारी जो गैस्ट्रिक म्यूकोसा है काफी सेंसिटिविटी के कारण जब डिस्ट्रक्शन में आने लग जाए और वो कहीं ना कहीं पेशेंट उसके कारण कमजोर होने लगे, उसे पचा ना पाए और पेशेंट को काफी लूज मोशन, डायरिया, एक तरीके से एब्डोमिनल पेन, डिस्कम्फर्ट की स्थिति होने लगे, तो निश्चित रूप से दोस्तों ऐसी विचित्र स्थिति में पेशेंट को यह नहीं समझ में आता है कि वो क्या खाए या क्या ना खाए। खास करके उन देशों में जहां पर गेहूं भरपूर प्रचुर मात्रा में सेवन करने में यूज में आता है, तो निश्चित रूप से ऐसे देश में इस तरीके का अगर कोई पेशेंट अगर Celiac Disease या गेहूं से बने हुए पदार्थों से एलर्जी, ग्लूटेन एलर्जी से अगर कहीं ना कहीं अगर ग्रसित हो रहा है तो निश्चित रूप से उसके लिए फिजिकली तो तकलीफ में होता ही है, मेंटली कॉन्फिडेंस उसका कमजोर होने लग जाता है, सोशली भी उसके कारण वो कहीं ना कहीं परेशान होने लग जाता है। दोस्तों ऐसे ही एक पेशेंट के बारे में हम बात करेंगे, मिसेस उर्मिला साहू, जो कि भोपाल मध्य प्रदेश की रहने वाली है। पिछले एक से डेढ़ साल से वो Celiac Disease से काफी ग्रसित थी और काफी साल इलाज लेने के बावजूद जब उन्हें यह कह दिया गया कि इस बीमारी का कोई इलाज नहीं है और आपको जिंदगी भर गेहूं या उससे बने हुए पदार्थ से अपने आप को बचाना पड़ेगा, तो दोस्तों समझ सकते हैं कि उनकी मानसिक स्थिति क्या हुई होगी। तो निश्चित रूप से दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं एक मैसेज देना चाहता हूं कि भले गूगल ये कहता है कि इस बीमारी का इलाज नहीं है, मेडिकल साइंस के सभी सेक्टर्स में ऐसा कहा जाता है कि इस बीमारी का चूंकि कोई इलाज नहीं है, आप केवल बचने की कोशिश कर सकते हैं और जीवन भर इस तरीके की प्रवृत्ति को आपको मेंटेन करना पड़ेगा। तो मैं आज इस वीडियो के माध्यम से क्लियर मैसेज देना चाहता हूं कि modern homeopathy super speciality concept treatment, जो कि हमने होम्योपैथी का एग्रेसिव ट्रीटमेंट बनाकर एक तरीके से फास्ट ट्रीटमेंट बनाया है, बिना साइड इफेक्ट का, बिना परहेज का, नेचुरल और सेफ ट्रीटमेंट, जिसमें हम आपके पैथोलॉजी बॉडी रिस्पांस के हिसाब से हम दवाइयों का सिलेक्शन करते हैं। और चूंकि ऑटोइम्यून बीमारी है तो हम अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए, हम इस बॉडी रिस्पांस को बढ़ाने के लिए modern homeopathy में एग्रेसिव ट्रीटमेंट देकर आपके नेचुरल रिस्पांस को वापस बढ़ाते हैं और इस बीमारी पर हम अटैक करते हैं। निश्चित रूप से दोस्तों हमारी ये जो थ्योरी है कि बीमारी हम पर अटैक करे, इसकी बजाय हम इस बीमारी पर अटैक करें, ये कहीं ना कहीं ऑटोइम्यून बीमारियों पर कहीं ना कहीं साकार साबित होती जा रही है। और आज हम जो बात करने जा रहे हैं कि Celiac Disease जैसी बीमारी जो कि रेयर ऑटोइम्यून गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल बीमारी है, जिसमें लोग गेहूं से बने पदार्थ को खाने से एलर्जिक हो जाते हैं, ऐसी बीमारी के इलाज के लिए जिसमें टीटीजी टिश्यू ट्रांसग्लूटामिनेज हार्मोन, जो कि एक तरीके से एक लेवल होता है जो कि पॉजिटिव पाया जाता है, जिसे यह कहा जाता है कि निगेटिव नहीं हो सकता, उसे निगेटिव करने के लिए मेडिकल साइंस में अभी तक कोई ऐसा ट्रीटमेंट बताया नहीं गया है। जैसा कि मिसेस उर्मिला साहू ने भी बताया कि उन्हें एक साल तक सभी डॉक्टर्स ने यह बोला कि इस बीमारी का कोई इलाज नहीं है और इस रिपोर्ट को निगेटिव नहीं किया जा सकता। तो उन्होंने इस बीमारी के लिए चूंकि modern homeopathy treatment का उन्होंने जो तीन महीने का इलाज लिया उसके बदौलत आज उन्होंने जो tTG का लेवल है जो पॉजिटिव था पूरी तरीके से निगेटिव करके अपने सामान्य स्तर पर प्राप्त किया। और जिस तरीके से हमने सुना कि अब वो पूरी तरीके से अपना स्वस्थ जीवन जी पा रही हैं, गेहूं या गेहूं से बने हुए पदार्थ से उन्हें जो एलर्जी थी उससे उन्होंने अपने आप को पूरी तरीके से रिकवर कर लिया और आज वो सब कुछ खा सकती हैं बिना किसी साइड इफेक्ट के, बिना किसी परहेज के। और दोस्तों सबसे अच्छी बात है कि वो फिजिकली तो ठीक हुई, मेंटली कॉन्फिडेंट हुई, जिसकी पुष्टि उनके जो चेहरे पर मुस्कान है उससे इस बात का हम कहीं ना कहीं अंदाजा लगा सकते हैं कि वो काफी खुश हैं और कहीं ना कहीं वो सोशली अब वो कहीं पर भी जा सकती है, कुछ भी खा सकती है और इस बिना डर के अपना सामान्य जीवन, स्वस्थ जीवन जी सकती है। तो दोस्तों जिस तरीके से मिसेस उर्मिला साहू ने tTG जो लेवल है उसे पॉजिटिव से निगेटिव करके Celiac Disease जैसे लाइलाज गंभीर और एक तरीके से रेयर ऑटोइम्यून बीमारी पर विजय प्राप्त करके आज अपने आप को modern homeopathy के फायदों से कहीं ना कहीं लाभान्वित किया। इसी तरीके के एक और पेशेंट के बारे में बात करेंगे, बेबी विधि सक्सेरिया, जिन्होंने बचपन में ही tTG लेवल जिनका पॉजिटिव था और ऐसा कहा गया था कि इनका tTG लेवल निगेटिव नहीं हो सकता, उसे पूरी तरीके से modern homeopathy के treatment से निगेटिव किया और अपना स्वस्थ जीवन प्राप्त किया। ठीक दोस्तों इसी तरीके से हम बात करेंगे बेबी दीपशिखा परिहार, जिसने modern homeopathy के treatment से Celiac Disease की बीमारी पर अपने आप को पूरी तरीके से ठीक किया और निश्चित रूप से अपना कॉन्फिडेंट वाला जीवन प्राप्त किया। तो दोस्तों जिस तरीके से Celiac Disease जैसे लाइलाज लाखों में रेयर बीमारी, जो कि एक तरीके से कह सकते हैं कि किसी को एक्सीडेंटली अगर हो जाए तो वाकई उसके लिए बहुत ज्यादा तकलीफ वाली स्थिति हो सकती है, उससे अगर ये तीनों पेशेंट ने अपने आप को रिकवर किया तो निश्चित रूप से ये कहीं ना कहीं modern homeopathy का चमत्कार दुनिया के लिए कहीं ना कहीं आपको यूजफुल टूल के रूप में साबित होता है। और निश्चित रूप से modern homeopathy के फायदे से न केवल Celiac Disease बल्कि इसी तरीके की कई ऑटोइम्यून गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल बीमारी, जैसे कि हम बात करेंगे आईबीएस जैसी बीमारी, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम या फिर हो सकता है अल्सरेटिव कोलाइटिस, जिसमें हम बात कर सकते हैं कई ऐसे पेशेंट के बारे में जिन्होंने इस तरीके की गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ऑटोइम्यून बीमारियों पर भी modern homeopathy के फायदे से पूरी तरीके से जड़ से समाप्त करके विजय प्राप्त की। दोस्तों हम बात करेंगे अनिल कुमार, जो कि मूलतः हरियाणा के रहने वाले हैं। 10 साल पुराना gastric acidity, hyper acidity, gastritis, peptic ulcer की उनकी जो प्रॉब्लम, जिसके कारण वो बिल्कुल बिना मिर्च के रहने के लिए मजबूर थे, 4 महीने के treatment से पूरी तरीके से ठीक किया। शांता पोरवाल, जो कि ताल जिला रतलाम मध्य प्रदेश की रहने वाली हैं, 2015 से उन्हें अल्सरेटिव कोलाइटिस की प्रॉब्लम थी। उन्होंने modern homeopathy का जो उपयोग किया कि केवल 3 से 4 महीने के treatment से उन्होंने अल्सरेटिव कोलाइटिस जैसी लाइलाज बीमारी पर विजय प्राप्त करके आज भी वो अपना स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं। मिसेस सीमा बड़जातिया, जो कि मंदसौर मध्य प्रदेश की रहने वाली हैं, जिन्होंने अल्सरेटिव कोलाइटिस के लिए केवल 4 से 6 महीने का जो treatment उन्होंने modern homeopathy super speciality concept का जो उन्होंने हमसे लिया, उसका फायदा ये मिला कि आज भी 2 से 2.5 साल हो चुके हैं। मिसेस सीमा बड़जातिया जी आज इस बीमारी से पूरी तरीके से मुक्त होकर आज स्वस्थ जीवन जी पा रही हैं। मिसेस शुभा अग्रवाल जी, जिन्होंने modern homeopathy से अपने वर्षों पुरानी अल्सरेटिव कोलाइटिस की बीमारी को जड़ से समाप्त किया। हम बात करेंगे मिस्टर इलियास फारूकी साहब की, जिन्होंने करीब 40 साल पुराना अल्सरेटिव कोलाइटिस की बीमारी केवल modern homeopathy के treatment से चमत्कारिक रूप से अपने आप को ठीक करके दुनिया के सामने प्रेरणा के रूप में साबित किया। हम बात करेंगे मिस्टर मृदुल शुक्ला जी की, जिन्होंने modern homeopathy से अपने अल्सरेटिव कोलाइटिस की बीमारी को ठीक किया। हम बात करेंगे मिस्टर सुनील त्रिवेदी जी की, जिन्होंने इरिटेबल बावेल डिसीज आईबीडी या फिर आईबीएस इरिटेबल बावेल सिंड्रोम की बीमारी को केवल modern homeopathy के treatment से पूरी तरीके से ठीक किया। हम बात करेंगे मिस्टर सरफराज खान जी की, जिन्होंने modern homeopathy से अपने अल्सरेटिव कोलाइटिस जैसी बीमारी पर पूरी तरीके से विजय प्राप्त करके दुनिया के लिए प्रेरणा के रूप में साबित भी हुए। मिस्टर पीके चौहान साहब, जिन्होंने जीईआरडी के लिए गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिसीज के लिए केवल पंद्रह दिन के modern homeopathy super speciality concept treatment के माध्यम से उन्होंने पूरी तरीके से अपनी समस्या का समाधान किया था। हम बात कर सकते हैं मिस्टर विशेष जोशी जी की, जिन्होंने करीब पैंतीस चालीस साल पुराना अपना इनडाइजेशन की प्रॉब्लम के लिए modern homeopathy super speciality concept treatment का कुछ समय का treatment लिया और उसके कारण आज वो पूरी तरीके से अपना स्वस्थ जीवन जी रहे हैं। मिस्टर मोनीश झा इक्कीस साल की उम्र में जो इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन की प्रॉब्लम थी, जो दो साल से उन्हें तकलीफ दे रही थी, उसे पूरी तरीके से रिजॉल्व करके आज वो अपना स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं, बिना किसी साइड इफेक्ट के, बिना किसी सर्जरी के। इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन से ग्रसित mister Rakesh Chaurasia ji modern homeopathy के treatment के लिए जब उन्होंने हमसे कॉन्टेक्ट किया, काफी वो तकलीफ वाली स्थिति में थे, उन्हें जबरदस्त एब्डोमिनल पेन की स्थिति का शिकार होना पड़ रहा था कि केवल सात से पंद्रह दिन का जो treatment उन्होंने प्राप्त किया उसके बदौलत उनकी जितनी भी रिपोर्ट्स हैं पूरी तरीके से सामान्य आई और आज भी मिस्टर राकेश चौरसिया जी इंदौर मध्य प्रदेश में रहकर अपना स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं। तो दोस्तों अंत में यही मैसेज देना चाहूंगा कि जिस तरीके से करीब तीन हजार से ज्यादा पेशेंट जो तीन सौ प्रकार की बीमारियों में, चाहे वो स्टेज वन से स्टेज फोर के कैंसर के पेशेंट हो, किडनी फेलियर के स्टेज वन से स्टेज फाइव तक के पेशेंट हो, ऑटो इम्यून बीमारियों से ग्रसित ऐसे पेशेंट जिन्हें जिंदगी भर स्टेरॉइड या पेन किलर खाने की डिपेंडेंसी के बारे में बोला गया हो, कई प्रकार की सर्जिकल ऑप्शंस वाले पेशेंट्स जिन्हें निश्चित रूप से सर्जरी के बारे में बताया गया था या एक तरीके से सर्जरी के बावजूद भी रिकरेंस होने की स्थिति बोली गई थी, ऐसे कई सारे बीमारियों के लिए कई प्रकार के लाइफस्टाइल प्रॉब्लम, चाहे वो blood pressure, diabetes, cholesterol, thyroid, मिर्गी, माइग्रेन या अस्पताल में गंभीर रूप से भर्ती मरीज जो क्रिटिकल स्टेज पर जा चुके हैं, इवन जो कोमा तक की स्थिति में पहुंच चुके हैं, ऐसे कई सारे पेशेंट्स के लिए modern homeopathy आज के डेट में किसी चमत्कार या वरदान से कम साबित नहीं हो रही है। और निश्चित रूप से अगर इन तीन हजार पेशेंट के डेटा में से किसी भी एक पेशेंट के डेटा से, उनके लिखे हुए शब्द से, उनके बोले हुए शब्दों से, निश्चित रूप से आप उनकी रिपोर्ट्स को देखकर आप किसी भी पेशेंट की प्रेरणा से किसी भी एक पेशेंट की जान बचा सकते हैं। और निश्चित रूप से ये हमारा प्रयास है और हमारा विश्वास है कि जिस तरीके से इन तीन हजार पेशेंट्स के जो चेहरों पर मुस्कान लाकर जिस तरीके से हमने modern homeopathy का चमत्कार उन्हें प्रदान किया है, अगर दोस्तों आपको लगता है कि इनमें से किसी भी तीन सौ प्रकार की बीमारियों के लिए आपको हमसे कंसल्टेशन की आवश्यकता पड़ती है तो आप इंदौर स्थित Aarogya super speciality modern homeopathy clinic, जो कि जंजीर वाला चौराहा न्यू पलासिया में स्थित है, आकर हमसे फेस टू फेस कंसल्टेशन लेवे। अगर किसी कारण से आप हमारे पास आने की स्थिति में नहीं है तो आपकी जितनी रिपोर्ट्स हैं, डिटेल्स हैं, हमें व्हाट्सअप या ईमेल के माध्यम से प्रेषित कर देवे। हम लोग आपसे ऑनलाइन कंसल्टेशन बात करके आपके लिए जो modern homeopathy super special concept की जो fast, cost effective, natural, safe और PERMANENT जो किट बनेगी, जो कि एक तरीके से आपकी सभी बीमारियों को कंबाइन करके हम एक ही किट में कवर करने की जो कोशिश करेंगे, उसे घर बैठे भी कुरियर के माध्यम से भेजकर आपको दुर्गम से दुर्गम, जटिल से जटिल, कठिन से कठिन या सर्जिकल से सर्जिकल कैटेगरी की जो बीमारियां हैं उससे बचाव करने के लिए modern homeopathy का फायदा देकर एक कदम modern homeopathy से आगे बढ़ाकर पूरी कोशिश करेंगे कि हम आपके लिए कुछ अच्छा कर सकें। तो दोस्तों, जिस तरीके से इतने सारे पेशेंट्स ने केवल modern homeopathy super speciality concept treatment का फायदा लेकर अपनी जो लाइलाज बीमारियां जो कि जीवन भर लाइफस्टाइल के साथ उन्हें परेशान करती और उन्हें जिंदगी भर बचाव करने के लिए और एक तरीके से हो सकता है आगे जाकर सर्जरी का सामना करने के लिए मजबूर होना पड़ता, उससे उन्होंने जिस तरीके से अपने आप को मुक्त कराया और आज वो फिजिकली, मेंटली और सोशली वेलबींग लेकर अच्छा जीवन जी पा रहे हैं, खुशहाल जीवन जी पा रहे हैं। तो दोस्तों, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ऑटो इम्यून ऐसी कोई भी बीमारी, चाहे वो Celiac Disease हो, आईबीएस हो, अल्सरेटिव कोलाइटिस जैसी ऑटो इम्यून कोई भी लाइलाज बीमारी है, बचने की जगह आप इस बीमारी पर अटैक करके सीधा सीधा ठीक होकर अपना खुशहाल और सामान्य जीवन प्राप्त करें। इसी उम्मीद के साथ दोस्तों कि आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हमेशा मुस्कुराते रहें। मैं doctor Arpit Chopra Jain, Aarogya super speciality modern homeopathy clinic Indore. Thank you, नमस्कार।
तो दोस्तों, ये थे सुपर स्पेशलिटी Modern Homoeopathy चिकित्सा पद्धति के आविष्कारक Dr. Arpit Chopra Jain, जिन्होंने बताया कि केवल उर्मिला साहू जी ही नहीं बल्कि ऐसे अन्य कई पेशेंट्स थे जो कि Celiac Disease जैसी गंभीर बीमारी से परेशान थे, जहां वो गेहूं से बने हुए पदार्थ बिल्कुल भी नहीं खा पाते थे। लेकिन जब उन्होंने Modern Homoeopathy treatment को अपनाया तो आज वे पूर्ण रूप से स्वस्थ हैं, एक सामान्य जीवन बिता रहे हैं और सारे खाद्य पदार्थ कंज्यूम कर पाते हैं, जिसके लिए वे सभी Dr. Arpit Chopra Jain का धन्यवाद व्यक्त करते हैं। दोस्तों, केवल Celiac Disease ही नहीं बल्कि ऑटो इम्यून, किडनी, कैंसर और इनसे जुड़ी हुई कई गंभीर बीमारियों को Modern Homoeopathy दवाइयों की मदद से जड़ से खत्म किया जा सकता है। तो दोस्तों, अगर आप या आपके परिचित में किसी को इस प्रकार की गंभीर या सामान्य बीमारी है तो बिना देरी किए सुपर स्पेशलिटी Modern Homoeopathy चिकित्सा पद्धति को प्राथमिकता दें। और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो किसी के लिए मददगार साबित हो सकता है तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। स्वस्थ रहने के लिए देखते रहिए Aarogya Modern Homoeopathy. Take care.